नमस्कार दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? Hope you all are doing well. So friends, आज मैं आपको बताऊंगा कि how you can hide your files in your Ubuntu operating system. दोस्तों, हमारे लिए हमारे इन्फॉर्मेशन, हमारा डेटा बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और कुछ इन्फॉर्मेशन ऐसे होते हैं जो हम नहीं चाहते हैं कि दूसरा कोई उस इन्फॉर्मेशन को, उस डेटा को देख सके। और दोस्तों, उसके लिए बहुत आसान तरीका है जिसमें आप अपने ऑपरेटिंग सिस्टम में बिना कोई थर्ड पार्टी टूल के भी अपने डेटा को, अपने इन्फॉर्मेशन को हाइड कर सकते हैं। Just you need to know the location जहां आप उस फाइल्स को रखेंगे। और दोस्तों, इसको हम दो तरीके से कर सकते हैं, एक graphical इंटरफेस के ज़रिए और एक command line के ज़रिए। और मैं आपको दोनों तरीके से आपको बताऊंगा और ये बहुत ईजी और सिंपल स्टेप है, राइट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले हम अपना एक फ़ाइल चूज़ करते हैं। मैं यहाँ पे एक पिक्चर सिलेक्ट करता हूँ जिसको मैं अभी हाइड करूँगा। तो दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं test dot P N G file है जिसको मुझे हाइड करना है। तो हाइड का graphical इंटरफेस के ज़रिए जो आसान तरीका है वो यही है कि आप इसको right click कीजिए और इस पे आप देख सकते हैं properties. तो दोस्तों, इसके आप properties में जाइए और properties में जाके आपका बेसिक इन्फॉर्मेशन में इसका नेम आप देख सकते हैं यहाँ पे test dot P N G है। ओके, इसको जो डॉट है यहाँ पे, इस डॉट को मैंने डिलीट किया और इस डॉट को आप पहले लेके आइए, जो भी आपका नेम है उसके सामने आप इस डॉट को दे दीजिए, राइट। और just you can close it. देखिए आपका ये जो फाइल है वो हाइड हो गया। सो दोस्तों, दिस इज़ वेरी सिंपल। और इसको आपको देखना है तो आप यहाँ पे राइट साइड में जाइए और इसमें आप देख सकते हैं Show Hidden Files. आप Show Hidden Files कीजिए तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। फॉर नॉर्मल यूज़ ये हमेशा आप अनचेक करके रखिए, राइट। अभी दोस्तों मैं आपको दूसरा दिखाता हूँ कि आप command line के थ्रू कैसे कर सकते हैं। तो चलिए मैं इसको अनहाइड कर देता हूँ। अगेन properties, और इसका जो डॉट था उसको मैं डिलीट कर देता हूँ और इसको पहले ऐसे बना देता हूँ test dot P N G. Okay okay, so now you can see this is now a unhide file. तो अभी मैं terminal यूज़ करूँगा, तो terminal के लिए आप ओपन इन terminal कीजिए। ओके, सो मेरा लोकेशन अभी पिक्चर्स ही है। तो दोस्तों अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका test dot P N G आपको शो हो रहा है। Okay, so now what I need to do, I need to rename that file dot test P N G. Okay, आप ए बी सी डी कुछ भी दे सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप जस्ट ये ध्यान रखें कि कोई भी फाइल के पहले आपको एक डॉट पुट करना है, राइट। मतलब एक डॉट देना है, dot X Y Z dot A B C dot test, anything you can give, right. तो उसके लिए कमांड है मूव, यहाँ पे मेरा है test dot PNG, उसको मैं करता हूँ टेस्ट PNG। ओके, अभी देखिए मेरा टेस्ट डॉट पी एन जी हो गया। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे अभी मेरा फाइल शो नहीं हो रहा है। ओके, अभी मैं अगेन एल एस करता हूँ। देखिए आप यहाँ पे नॉर्मली आप इसको चेक नहीं कर सकते, आप जब इसमें लॉन्ग लिस्टिंग देंगे तब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका फाइल्स यहाँ पे अवेलेबल है। ओके, तो दोस्तों ये बहुत ही आसान तरीका है। You just need to know the location where you are just keeping your files. Okay, and then you can rename it and again you can see as the normal file. Okay, so I hope you understand the whole process, uh, and if you like my video please don't forget to like and comment and subscribe करना मत भूलिएगा। Thank you, thank you for watching.